अग्नि रूप होकर मेरे घर अतिथि होकर आए हैं, तो एक ही कोने पर कृपा क्यों, दूसरा कोना क्यों खाली छोड़ दिया? बड़ी भक्तिमती नामदेव जी की स्त्री है, तो उनको इस बात में बड़ी भगवत कृपा अनुभव होती है कि प्रभु ने जीवन साथी दिया जो ऐसा जो भजन में सहायक है। और वहीं तुकाराम जी की पत्नी है, वो बड़ी क्रूर हृदय है, बड़ी कुटिल हृदय है, वो उसमें भगवान की कृपा मनाते हैं। बोले प्रभु अच्छा है, नहीं तो पत्नी के प्रेम में पड़ जाता। आपका स्वभाव ऐसा है कि आप बाहर से ठोकते भी रहते हो और भीतर से संभालते भी रहते हो। ये भक्ति का भाव है, ये भक्ति का स्वभाव है, भक्ति का सुभाव है कि भक्त के सामने जो परिस्थिति है उसमें आनंदित रहता है। क्यों? क्योंकि भक्ति प्रेम प्रतिक्षण वर्धमानम, उसका आनंद क्षीण नहीं होता। यही भक्ति की विलक्षणता है कि संसार में आप जो पाएंगे उसका आनंद क्षीण होगा, मिलते ही उसका क्षरण आरंभ हो जाता है, भले वो रूप हो, धन हो, यौवन हो, पद हो, प्रतिष्ठा हो, सामान हो, सम्मान हो, कुछ भी हो, जैसे ही मिलता है वैसे उसका क्षरण आरंभ होता है। और भगवत प्रसाद से जो मिलता है, किसी की कृपा से जो मिलता है, महाराज फरमाते हैं कि तेरी बख्श न मिटे कोई। जो प्रभु देते हैं उसे कोई मिटा नहीं सकता। इसीलिए मैं तो हमेशा निवेदन करता हूं कि भगवान से तो कभी भूल कर भी संसार मत मांगना, क्योंकि पहले तो वो देंगे नहीं, और यदि उन्होंने दे दिया तो फिर उसे कोई आपसे छीन नहीं सकेगा, उसे कोई मिटा नहीं सकेगा। और संसार का अनुभव अवस्था की दृष्टि से भी कहीं अधिक आपको है मुझसे। आप जानते हैं यहाँ की असारताएं, आप जानते हैं यहाँ की प्रतिकूलताएं। कौन ऐसा है जिसको संसार की कटुता का आभास ना हो? कौन ऐसा है जिसने न जाना हो कि संसार के संबंध कितने असार हैं, कितने खोखले हैं, कितने आधारहीन हैं? कौन ऐसा है जिस जिसको संसार से, संसार के संबंधों से तिरस्कार ना मिला हो, जिसको संसार ने, संसार की वृत्तियों ने, भोगने की वृत्तियों ने स्वयं की दृष्टि में अपमानित ना किया हो? सब जानते हैं, लेकिन एक जानकारी होती है और एक ज्ञान होता है। जानकारी पढ़कर और सुनकर होती है, और ज्ञान गुरु की और संत की कृपा से होता है। तो मैं ये निवेदन कर रहा था कि एक विषय में सब एक मत है कि भक्ति स्वतंत्र सकल गुण खानी, श्री कृष्ण के चरणों का अनुराग, ये वो सर्वोपरि स्थिति है, ये सर्वोपरि भाव है जिसे मनुष्य प्राप्त कर सकता है, और वस्तुतः इसी को प्राप्त करना ही जीवन का उद्देश्य है। एक गीत की पंक्ति है, शंकराचार्य कहते हैं, पुनरपि जन्मम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम और भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़मते। तो मैं थोड़ा सा इसको सरल कर कर गाता हूं।
अगर न मिलते इस जीवन में लेते जन्म दोबारा, अगर न मिलते इस जीवन में लेते जन्म दोबारा। क्योंकि जब तक इनसे मिलोगे नहीं तब तक तो फिर आना पड़ेगा, बार बार आओगे, बार बार जाओगे। जन्म जन्म का साथ है तुम्हारा हमारा, तुम्हारा हमारा।
जन्म जन्म का साथ है तुम्हारा हमारा, तुम्हारा हमारा।
ऐसा लग रहा है जैसे मेरा ही इनका साथ है, तुम्हारा ना मुझसे साथ है ना इनसे साथ है। जन्म जन्म का साथ है तुम्हारा हमारा, तुम्हारा हमारा।
जन्म जन्म का साथ है तुम्हारा हमारा, तुम्हारा हमारा।
हम तुम्हारे लिए, तुम हमारे लिए।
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 ओ अगर न मिलते इस जीवन में लेते जन्म दोबारा,
अगर न मिलते इस जीवन में लेते जन्म दोबारा।
अगर न मिलते इस जीवन में लेते जन्म दोबारा।
अगर न मिलते इस जीवन में लेते जन्म दोबारा।
जन्म जन्म का साथ है तुम्हारा हमारा, तुम्हारा हमारा।
जन्म जन्म का साथ है तुम्हारा हमारा, तुम्हारा हमारा।
हम तुम्हारे लिए, तुम हमारे लिए।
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 And I think that it is the virtual art of living. इस जीवन को, इस जीव को अपना विश्राम स्थल मिल जाए, जीवन जीना आ जाए, और वो केवल इन्हीं के सहयोग से, इन्हीं के आश्रय से, इन्हीं के आधार से संभव है।
और इसीलिए इस संसार में भगवान को प्रमाणित करने का अधिकार, भगवान को प्रमाणित करने की क्षमता, भगवान को प्रमाणित करने की सत्ता केवल भक्त के पास है। मंदिर में जो मूर्त है वो भगवान का प्रतीक है और भक्त भगवान का प्रमाण है। विग्रह प्रतीक है और भक्त प्रमाण है। शास्त्र और पुराण प्रतीक हैं और उन शास्त्र पुराणों को जीवन में धारण करने वाला प्रमाण है। भगवान को यदि कोई प्रमाणित करता है तो भक्त प्रमाणित करता है। यदि आपको गिरधर को खोजना है तो आप गिरधर को खोजने मत निकलिए, आप Meera के निकट जाइए। यदि आप गोपाल का दर्शन करना चाहते हैं तो उनको सूर के निकट जाना पड़ेगा। घट घट रमते राम को देखना हो तो तुलसी जैसी दृष्टि चाहिए। इसीलिए इस संसार में भक्त को भगवान की कृपा मूर्ति कहा जाता है, संत को भगवान का कृपा विग्रह कहा जाता है। क्योंकि भगवान अनुग्रह भी करते हैं, निग्रह भी करते हैं, लेकिन संत भक्त केवल अनुग्रह के लिए ही पधारता है। अपने मन का आनंद छोड़कर, भजन छोड़कर, सुख छोड़कर केवल केवल और केवल संसार के हित के लिए आता है। भगवान के आने के तो अनेक अनेक उद्देश्य हैं, परित्राणाय साधूनाम और विनाशाय च दुष्कृताम। और शायद इसीलिए प्रभु कहते हैं कि मोते अधिक संत कर लेखा, क्योंकि भगवान तो दुष्ट का नाश कर देते हैं, लेकिन भक्त केवल दुष्टता का नाश करता है। संत दुष्ट को नष्ट नहीं करता, संत दुष्ट की दुष्टता को नष्ट करता है, पापी के पाप को नष्ट करता है, जीव को निर्मल करता है। प्रभु को पाने के लिए प्रभु ने केवल एक ही स्थिति कही है,
निर्मल मन जन सो मोहि पावा।
और ये मन की जो निर्मलता है, मन की निर्मलता क्या है? मन पर मैल है किस चीज का? क्या है मन का मैल? क्या है मन पर आवरण? संसार से सुख पाने की जो कामना है, संसार की वस्तुओं में जो हम सुख खोजते हैं, संसार में जो सुख प्राप्त करने के लिए भटकना है, यही मन की मैल है, यही मन का मल है। और खाली पोथी पढ़ लेने से आपसे संसार का सुख नहीं छूटेगा। कोई आपको अपने प्रवचन में, अपने उपदेश में समझा दे कि संसार के संबंध आसार हैं और आपको समझ में आ जाए, ऐसा न तो कभी हुआ है न कभी होगा। प्राय करके मैं हम जैसे लोगों के लिए कह रहा हूं, संसार की असारता, संसार की नश्वरता, इन सबके बड़े बड़े भाषण और बड़े बड़े उपदेश देने वाले लोग थोड़े से संसार के लिए किसी से भी झगड़ पड़ते हैं। सोहम सोहम और अहम ब्रह्मास्मि करने से भूत नहीं जाता, भूख नहीं जाती, पीड़ा नहीं जाती।
केवल भक्त का संग, केवल सत्संग, केवल संत का संग, इस संग में ऐसी सामर्थ्य है जो मन को निर्मल करता है। कैसे? केवल उपदेश से नहीं। जब तक आपको धरने के लिए अगला पग नहीं मिलेगा तब तक आप पिछला नहीं उठा सकते। अगर उठाएंगे तो आप गिर पड़ेंगे। और यही होता है, संसार के दुख से पीड़ित होकर व्यक्ति भजन करने निकलता है। भगवान में आसक्ति नहीं है, भगवान से प्रेम नहीं है, इसीलिए इसीलिए बन बन डोलता है, इसीलिए दर दर डोलता है। जबकि नानक कुछ और कहते हैं,
काहे रे बन खोजन जाई, काहे रे बन खोजन जाई, सर्व निवासी सदा समीपा, सोहे संग समाही। पुहुप माही जो बास बसत है, मुकुर माही जो छाई, तैसे ही हरि बसहि निरंतर, घट ही खोजो भाई।
जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि आप जहां हैं आपको वहीं से आरंभ करना पड़ेगा। भगवत भाव की प्रतीति के बिना जो भजन करता है वो बहुत अधिक लंबा समय नहीं चल पाता, उसका पतन हो जाता है। संत के आश्रय में, संत के अनुगत्य में जो भजन करता है वही ठिकाने पहुंचता है। और बहुत बार ऐसा देखा जाता है कि किसी संत के मार्गदर्शन के बिना जो लोग भजन करते हैं, जो लोग पुण्य करते हैं, उनमें भजन करने का और पुण्य करने का भी एक सूक्ष्म अभिमान जग जाता है और वो धीरे धीरे पुष्ट होता है। व्यक्ति जानता नहीं कि मेरे भीतर पुष्ट हो रहा है। कुछ रोग ऐसे होते हैं कि उनका पता ही तभी चलता है जब वो प्राणघातक हो जाते हैं। ऐसे सूक्ष्म अहम एक ऐसी ग्रंथि है, इसका पता ही जीव को तब चलता है जब जीव का पतन हो जाता है। इसीलिए हमेशा गुरु के मार्गदर्शन में भजन करना चाहिए, किसी संत के अनुगत्य में रहकर भजन करना चाहिए। अगर इसकी आवश्यकता नहीं होती, भगवान नाम स्वतः सिद्ध है। संत तो कहते हैं कि कहो कहां लग नाम बढ़ाई, राम न सकई नाम गुण गाई।
नाम नामी से बड़ा है, परंतु फिर भी संत की आवश्यकता है, परंतु फिर भी किसी के मार्गदर्शन की आवश्यकता है, क्योंकि भगवान का नाम तो कल्पतरु है, भगवान कल्पतरु है, वो कामना की पूर्ति करते हैं और संत कामना को नष्ट करता है। मन का मैल मन निर्मल कामना की पूर्ति से नहीं होता। एक स्त्री और पुरुष की कामना के रूप में जब एक बालक जन्म लेता है, कामना के प्रतिफल जब एक बालक जन्म लेता है, तो उस बालक के साथ अनंत अनंत कामनाएं साथ जन्म ले लेती हैं और जीवन खत्म हो जाता है। ये कामना का सहज स्वभाव है। वो दूसरी कामना को, तीसरी कामना को और अनेकानेक वासनाओं को जन्म देकर नष्ट होती है। मन निर्मल कामना की पूर्ति से नहीं होता, मन निर्मल कामना के नष्ट होने से होता है। और आपने कभी भगवान के किसी मंदिर के बाहर पढ़ा है सर्व कामना नष्ट? भगवान जी का मंदिर स्वर्ण अक्षरों में लिखा रहता है सर्व मनोकामना पूर्ण। ये केवल मनुष्य का दिया जाने वाला धोखा है, हम स्वयं को देते हैं। सर्व मनोकामना कभी किसी की पूरी नहीं होती, ये असंभव बात है। एक बार किसी के मंदिर के इनॉग्रेशन पर उन लोगों ने एक्सीडेंटली मेरी कथा रखा ली और वो मंदिर के बाहर बहुत बड़ा बड़ा लिखा हुआ था सर्व मनोकामना पूर्ण हनुमान जी का मंदिर। मैंने कहा ये बिल्कुल झूठ है, ये बहुत बड़ा धोखा है और हनुमान जी नहीं कर रहे आपके साथ, ये मंदिर के लोग कर रहे हैं। पर आज आ, कहीं पर अगर ये मालूम पड़ जाए कि यहां तो भगवान नहीं सुनते, तो भगवान बदलते कितनी देर लगती है। हम ही ने बनाया है, हम ही मिटाते हैं। ये सब हमारा रचाया खेल है, इसीलिए तो हमें सुख नहीं देता। धर्म के नाम पर विभक्ति क्यों होती है? धर्म के नाम पर विभाजन क्यों होता है? धर्म झगड़ना क्यों सिखाता है? हम क्यों झगड़ते हैं? क्यों? क्योंकि ये हमारा किया खेल है। हरि लीला सब सुखमयी, वो जो रचता है केवल सुख के लिए रचता है, क्योंकि सुख स्वरूप है। आम के फल से आम, बीज से आम का ही फल आता है। श्री ठाकुर जी जो करते हैं वो जीव के मंगल के लिए करते हैं। जो दुख है, पीड़ा है, वो हमारी बनाई है, हमारी रची है। एक होता है सत्य के पक्ष में जाना और एक होता है सत्य को अपने पक्ष में कर लेना। हम लोग सत्य को अपने पक्ष में करना चाहते हैं। सत्संग में जो बात अपने मतलब की लगी तो ले ली, नहीं लगी तो अपने मतलब की सी करके ले ली। एक बार एक महात्मा जी Geeta जी पर प्रवचन कर रहे थे, तो एक बहन आती थी प्रवचन सुनने।